नमस्कार दोस्तों, AIMC Education में आप सबों का बहुत बहुत स्वागत। आज के इस सेशन में हम Computer Gyaan के 20 बहुविकल्पीय प्रश्न का सेट वन देखेंगे। ये बहुविकल्पीय प्रश्न यानी कि एमसीक्यूज किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के लिए बहुत ही आवश्यक हैं, खास करके JSSC CGL, BSSC, HSSC या किसी भी स्टेट के एसएससी के लिए, साथ ही सेंट्रल का SSC CGL, SSC TCS, इन सब के लिए भी ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। इसके इनके अलावा भी ये रेलवेज और BANKING की के एग्जाम के लिए भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। बिना कोई देरी किए आज के सेशन की शुरुआत करते हैं। प्रश्न एक है, एक बाइट डैश बिट के बराबर होता है दो, चार, छः, आठ। इसका सही उत्तर है आठ। और चार बिट से एक निबल बनता है। निबल जो छोटा यूनिट है तो एक निबल चार बिट का बनता है और आठ बिट का एक बाइट बनता है। तो आपसे निबल से संबंधित क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं कि चार बिट या सबसे जो छोटा यूनिट है वो किसी भी डेटा का वो क्या है, बाइट, बिट, निबल, ये सभी दिया हुआ रहेगा। तो चार बिट का एक निबल होता है, तो वहां पर आप अपने हिसाब से आंसर देंगे। प्रश्न दो है, बाइनरी नंबर प्रणाली का आधार क्या होता है? दो, चार, छह, आठ। बाइनरी का आधार दो होता है, इसमें शून्य और एक, बस दो ही नंबर्स यूज होते हैं। तो इस तरह से बाइनरी नंबर प्रणाली का आधार दो होता है। इनके अलावा भी हमारे पास और भी नंबर प्रणाली हैं, जैसे डेसिमल। डेसिमल में जो हम गणितीय जो गणनाएं करते हैं तो वो जो है हमारा डेसिमल के बेसिस पर होता है, और दो बेस हमारा जो है बाइनरी के लिए होता है। और भी बेस हैं, ऑक्टल है जो कि आठ के लिए होता है और हेक्साडेसिमल है जो कि सिक्सटीन जिसका आधार होता है। तो बाइनरी नंबर प्रणाली का आधार दो होता है। प्रश्न तीन, अभी पिछले ही प्रश्न में देखा था यहाँ देखिए, ऑक्टल नंबर प्रणाली का आधार क्या होता है? दो चार छह आठ। अभी हमने डिस्कस किया था पिछले प्रश्न में, तो ऑक्टल नंबर सिस्टम का आधार एट होता है और हेक्साडेसिमल का सिक्सटीन होता है। हेक्साडेसिमल से संबंधित प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है। प्रश्न चार, कंप्यूटर का कौन सा भाग प्रयोग के संपादन को सेलेक्ट, इंटरप्रेट और मॉनिटर करता है? Monitor, arithmetic and logic unit, control unit, central processing unit. इसका सही उत्तर है control unit, CU। Control unit से कंप्यूटर का भाग प्रयोग में संपादन को सेलेक्ट, इंटरप्रेट और मॉनिटर करता है, कंट्रोल यूनिट सीयू। प्रश्न पांच, डैश एक से अधिक प्रोग्राम एक साथ चलाने की अनुमति देता है। Multi user, multi processing, switching system, multitasking. इसका सही उत्तर है मल्टीटास्किंग। मल्टीटास्किंग जो होता है उसमें आप एक से ज्यादा प्रोग्राम एक साथ चलाते हैं। मल्टीटास्किंग कोई भी कंप्यूटर अगर है तो उस पर आप ऐसा काम कर सकते हैं। प्रश्न छह, निम्न कमांड में से कौन सा आईपी स्तर कनेक्टिविटी की जांच करने के लिए प्रयोग किया जाता है? Deltree, DIR, check disk, ping. इसका सही उत्तर है पिंग। पिंग से नेटवर्क के कनेक्टिविटी के बारे में पता किया जाता है पिंग कमांड डाल के। डेल्ट्री से आपके पास जो जितने भी सब फोल्डर हैं उनको डिलीट कर देगा वो डेल्ट्री। और डीआईआर में डायरेक्टरी की लिस्टिंग हो जाती है, तो जितने भी फाइल फोल्डर्स होते हैं वो सारे वहां पर सूचीबद्ध हो जाते हैं। ये इंडेक्सिंग सर्विसेज के लिए यूज होता है। फिर आप जो है एक डायरेक्टरी से एक फाइल से दूसरे फाइल पे या एक फोल्डर से दूसरे फोल्डर में डीआईआर के थ्रू जा सकते हैं। और चेक डिस्क का क्या काम होता है? चेक डिस्क जो है वो हार्ड ड्राइव पर किसी भी तरह की गड़बड़ी को चेक करता है फाइल सिस्टम के आधार पर। तो इस तरह से पिंग का जो यूज होता है वो कनेक्टिविटी की जांच करने के लिए होता है। प्रश्न सात है, आईपी संस्करण चार एक डैश को संबोधित प्रणाली है। 32 bits, 16 bits, 128 bits, 14 bits, 32 bits, 16 bits, 128 bits, 14 bits. इसका सही उत्तर है 32 बिट्स।
प्रश्न आठ, निम्न में से कौन सा प्राइवेट नेटवर्क को सार्वजनिक नेटवर्क में फैलाता है? Local area network, virtual private network, enterprise network, storage area network. Local area network LAN जो होता है एरिया नेटवर्क होता है, इसमें जो है आपस में कुछ Computers लोकली अटैच्ड होते हैं, तो वो जो है प्राइवेट नेटवर्क है जिसको कि सार्वजनिक नेटवर्क में फैलाता है। प्रश्न नौ है, नेटवर्क भीड़ होती है ट्रैफिक ओवरलोडिंग के मामले में जब एक प्रणाली समाप्त हो जाती है, जब दो नोड्स के बीच संबंध समाप्त हो जाता है, इनमें से कोई नहीं। नेटवर्क भीड़ मतलब नेटवर्क कंजेशन हो गया, तो जब ट्रैफिक ओवरलोडिंग हो जाता है, मतलब जितनी कैपेसिटी है उस नेटवर्क की उससे ज़्यादा लोग जब लॉगिन कर लेते हैं, उसमें काम कर रहे होते हैं, तो वहां पर क्या हो जाता है, नेटवर्क कंजेशन हो जाता है। कंजेशन मतलब भीड़, तो नेटवर्क भीड़ जो है ट्रैफिक ओवरलोडिंग, ट्रैफिक भी क्या, डेटा ट्रैफिक, ट्रैफिक के लिए जो है तो वो ओवरलोडिंग में आ, के कारण हो जाता है। प्रश्न दस है, इंटरनेट पर हर कंप्यूटर की डैश द्वारा पहचान करते हैं, scanner, motherboard, IP address, control unit. इसका सही उत्तर है आईपी एड्रेस। आईपी एड्रेस क्या हुआ? इंटरनेट प्रोटोकॉल, उनका एड्रेस रहता है, हर एक कंप्यूटर का एक आईपी एड्रेस होता है। ये आईपी एड्रेस भी आगे चल के आपको पता चलेगा कि दो तरह का होता है, एक स्टैटिक होता है और एक डायनामिक होता है। एक स्टैटिक होता है, एक डायनामिक होता है। तो आपके पास ये जो आईपी एड्रेस होता है, इससे किसी कंप्यूटर की पहचान की जाती है। अब तक अगर आपने AIMC Education YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर दीजिए। इस वीडियो को अगर लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। ये हमारे लिए जो प्रोत्साहन देने का काम करते हैं। आप सब्सक्राइब करेंगे तो इसमें हमारा, हमें प्रोत्साहन मिलता है, दूसरा आपका भी बेनिफिट होगा। हम आपके लिए ही काम करते हैं, इस बात को आप ध्यान रखिए। आपकी सुविधा के लिए हम जो है मेहनत करते हैं, तो आप जो है अगर सब्सक्राइब करेंगे तो हमें प्रोत्साहन मिलता है। साथ में अगर आप बेल आइकन दबाएंगे, बेल आइकन प्रेस करके रखेंगे, उसमें सारे नोटिफिकेशंस को आप अलाउ करेंगे, तो उससे क्या होगा कि जब भी हमारे द्वारा कोई भी वीडियो अपलोड किया जाएगा तो आपको वो उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा और आपकी मर्जी है कि आप उसको देखना चाहते हैं कि नहीं देखना चाहते हैं, वो आपके काम का है कि नहीं है, तो आप जो है उस हिसाब से अपना निर्णय ले सकते हैं कि उसको आगे क्या करना है, देखना है, नहीं देखना है, लाइक करना है, नहीं करना है। तो आप अगर बेल आइकन प्रेस करेंगे तो ये आपको नोटिफाई करेगा कि जब भी रियल टाइम में मतलब आपको सूचना प्राप्त हो जाएगी। तो आप सब्सक्राइब कर दीजिए प्लीज और लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन को अलाउ कर दीजिए ताकि आपको जो है तत्काल सूचना मिल जाए कि कोई भी वीडियो हमारे द्वारा अपलोड किया गया है। अगला प्रश्न है प्रश्न ग्यारह, कंप्यूटर को कितनी पीढ़ियों में वर्गीकृत किया गया है? दो, चार, तीन, पांच। कंप्यूटर को पांच वर्गों, पांच पीढ़ियों में वर्गीकृत किया गया है। पहली पीढ़ी जो थी वो 1942 से 1955 तक की थी, 1964 तक दूसरी पीढ़ी हुई, फिर 1964 से 1975 तक तीसरी पीढ़ी हुई, 1975 से उन्नीस सौ नवासी तक चौथी पीढ़ी हुई और उन्नीस सौ नवासी से अब तक जो है ये पांचवी पीढ़ी है। मतलब फिफ्थ पीढ़ी जो है उन्नीस सौ नवासी से चल रहा है और ये अब तक जारी है। प्रश्न बारह है, निम्न में से कौन नॉन वोलेटाइल मेमोरी का उदाहरण नहीं है? E E P R O M, E E PROM, flash memory, S D RAM, hard disk. Non volatile memory का उदाहरण नहीं है पूछ रहे हैं तो एस डी रैम इसका सही उत्तर होगा, क्योंकि एस डी रैम जो है वो वोलेटाइल मेमोरी का उदाहरण है। बाकी सारे ई ई प्रोम, फ्लैश मेमोरी और हार्ड डिस्क ये सभी जो है नॉन वोलेटाइल होते हैं। प्रश्न तेरह, डैश वह इनपुट डिवाइस है जो कि ध्वनि इनपुट को डिजिटल रूप में भंडारण करता है। Speaker, track ball, microphone, light pen. Microphone, mic जो होता है हमारा वो एक इनपुट डिवाइस है और वो डिजिटल रूप में भंडारण करता है ध्वनि का, तो इस तरह से माइक्रोफोन इसका सही उत्तर है। स्पीकर, ट्रैक बॉल और लाइट पेन का अलग-अलग फंक्शन है। स्पीकर आउटपुट डिवाइस है, ट्रैक बॉल और लाइट पेन इनपुट डिवाइसेस हैं।
E E P R O M का पूरा नाम क्या होता है? Easily erasable programmable read only memory, electrically erasable programmable read only memory, electronically erasable programmable read only memory, electrically erasable programmable record only memory. इसका सही उत्तर है electrically erasable programmable read only memory. B part इसका सही है। प्रश्न पंद्रह है, आधुनिक मैग्नेटिक टेप में कौन सा डेटा रिकॉर्डिंग फॉर्मेट प्रयोग है? Seven bit ASCII, seven bit E B C D I C, eight bit ASCII, eight bit E B C D I C. E B C D I C हुआ extended binary code, eight bit E B C D I C सही उत्तर है इसका। प्रश्न सोलह है, निम्न में से कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? Symbian, Android, Berkeley software distribution, MS Outlook. Symbian, Android और बर्कले सॉफ्टवेयर डिस्ट्रीब्यूशन ये सभी ऑपरेटिंग सिस्टम हैं, जबकि एमएस आउटलुक, एमएस आउटलुक जो है माइक्रोसॉफ्ट ने बनाया था आउटलुक, एमएस आउटलुक कह के, जो कि एक ईमेल वगैरह को संरक्षित रखने का, कनेक्टिविटी के लिए इसका इस्तेमाल होता है। तो एमएस आउटलुक को आप इसमें सही समझेंगे कि ये एक ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है, ये एक एप्लीकेशन है। प्रश्न सत्रह है, एमएस वर्ड में सेव एज बॉक्स को डिस्प्ले करने के लिए डैश बटन का प्रयोग किया जाता है। F ten, F twelve, F nine, F eleven. F twelve से जो है save as dialog box display हो जाता है एमएस वर्ड में। क्वेश्चन अठारह है, एमएस एक्सेल में डिफॉल्ट रूप में नंबर डैश गठबंधन करता है, मतलब किस तरह का अलाइनमेंट होता है ये पूछ रहे हैं। Left right justified centre. Right alignment जो है ये डिफॉल्ट रूप से एमएस एक्सेल में होता है। प्रश्न उन्नीस है, फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर से पहले निर्मित कंप्यूटर डैश थे। इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रोमैकेनिकल, मैकेनिकल, उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है इलेक्ट्रोमैकेनिकल।
आज का आखिरी सवाल है, आज के सेशन का आखिरी सवाल है, ओ एस I उद्धरण प्रतिमान रेफरेंस मॉडल कितने स्तरों से निर्मित होता है? सात आठ पांच तीन, सात स्तरों से O S I open system interconnection O S I, इसमें सात लेयर होते हैं। पहला है फिजिकल लेयर, दूसरा है डेटा लिंक लेयर, तीसरा है नेटवर्क लेयर, चौथा है ट्रांसपोर्ट लेयर, पांचवा है सेशन लेयर, छठा है प्रेजेंटेशन लेयर और सातवां है एप्लीकेशन लेयर। तो इस तरह से ओ एस I जो ओपन सिस्टम इंटरकनेक्शन है, इसी पर आज जितने भी कंप्यूटर हैं वो एक नेटवर्क में से जुड़ते हैं। तो ओ एस I का रेफरेंस मॉडल ही वो फॉलो करते हैं और ये सात स्तर का होता है, सेवन लेयर्स का होता है। इसमें सेवन लेयर्स ऑफ सिक्योरिटीज होती हैं। तो ओ एस I में कितने लेयर हैं अगर आपसे प्रश्न पूछा जाता है तो आपका उत्तर होगा सात। इस तरह से आज हमने बीस बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न किए। आशा है कि आपको ये सेशन बहुत पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसको लाइक कर दीजिए और AIMC Education चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी प्रेस करके सारे नोटिफिकेशंस को अलाउ कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आपके यहाँ तक देखने के लिए। बहुत ही जल्द हमारी मुलाकात इसके अगले वीडियो के साथ होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।